बच्चों अब इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है which acid has a stronger conjugate base. अब बच्चों इस क्वेश्चन को दो तरीके से किया जा सकता है। या तो तुम ये देखो कॉन्जुगेट बेस बनाओ और देख लो किसका कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्ट्रांग है, मतलब एसिड हमें दे रखी है उनका कॉन्जुगेट बेस बनाओ और चेक कर लो किसका कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्ट्रांग है। एसिड से देखोगे तो इट्स स्लाइटली डिफरेंट, क्योंकि हमें पता है जो एसिड वीक होती है उसका कॉन्जुगेट बेस उतना ही स्ट्रांग होता है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो या तो हम इनमें से एसिड देखें कौन सी वीक है, या इनका कॉन्जुगेट बेस बनाएँ और चेक करें कॉन्जुगेट बेस किसका स्ट्रांग है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? या तो एसिड को कंपेयर कर लो तीनों केस में, या उनके कॉन्जुगेट बेस बना के उनको कंपेयर कर लो। तो मैं फटाफट बता देता हूं दोनों तरीके से कैसे देखा जाएगा। H two S H two O, अगर हम इनका एसिड स्ट्रेंथ कंपेयर करें तो we go as per bond length. तुम्हें याद होगा बच्चों, बॉन्ड लेंथ जिसमें ज्यादा है वो तुम्हारा बॉन्ड जल्दी टूट सकता है, तो तुम्हारा एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगा। तो तुम समझ सकते हो एच टू एस में बॉन्ड लेंथ ज्यादा है as compare to H two O, तुम्हारा H two S is a stronger acid than H two O. Acid term में तुम्हारा एच टू एस स्ट्रॉन्गर है, एच टू ओ वीक है। कॉन्जुगेट बेस की बात कर लेते हैं, मतलब ये तो हमने एसिड से कंपेयर करके देखा ना बच्चों कि ये एसिड स्ट्रॉन्ग है, ये एसिड वीक है, तो इसका कॉन्जुगेट बेस स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, इसका कॉन्जुगेट बेस रिलेटिवली वीक होना चाहिए। लेकिन let us make the conjugate base and see. हमारे पास एच एस माइनस है, एच ओ माइनस है। यहाँ पे तुम्हें याद होगा बच्चों बेसिक स्ट्रेंथ जब हम कंपेयर कर रहे हैं and we have got atoms in a group, S और ओ तो दे लाई इन अ ग्रुप, तो we go as per charge density. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? हमें पता है ऑक्सीजन का साइज छोटा है, सल्फर का साइज बड़ा है, तो oxygen is a better donor than sulphur atom का है। तो हमें पता है OH minus is a better base than SH minus. Clear है बच्चों? समझ में आया नहीं आया गाइस? क्लियर हो गई ये चीज? तो हमने दोनों तरीके से देख लिया कि जो एच टू ओ का कॉन्जुगेट बेस बनेगा that is going to be stronger than तुम्हारा एच टू एस से जो कॉन्जुगेट बेस बनने वाला है। OH minus is a stronger base than SH minus. अब आते हैं दूसरे पे बच्चों। यहां पे एक काम करते हैं, पहले एसिड को ही कंपेयर कर लेते हैं। एसिडिक स्ट्रेंथ हम कहेंगे ये वाला एच जल्दी लूज होगा या ये वाला एच जल्दी लूज होगा। यहां पे देखो बच्चों, तुम दोनों तरीके देख सकते हो, इंडक्टिव भी देख सकते हो ये दोनों CO हैं, they are pulling, pulling via inductive effect. Inductive effect से पुल करेंगे तो हमारा नाइट्रोजन पे जो प्लस डेल चार्ज है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, यहाँ पे सिर्फ एक से बढ़ेगा, मतलब प्लस डेल चार्ज नाइट्रोजन पे बढ़ रहा है, लेकिन तुम्हारा यहाँ पे दो माइनस आई इफेक्ट एग्जर्ट कर रहे हैं, यहाँ पे एक माइनस आई इफेक्ट एग्जर्ट कर रहा है। तो जहाँ पे ज्यादा पॉजिटिव होगा वहाँ से H can be easily loss, जहाँ पे प्लस डेल चार्ज ज्यादा आ रहा है वहाँ से H ज्यादा आसानी से लूज होगा। So we can easily understand इसमें this is a stronger acid as compare to this, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन में प्लस डेल चार्ज ज्यादा आ रहा है as compare to plus del charge in this case, तो यहाँ से H जल्दी लूज होगा, it is a stronger acid than this one. ये तो हमने इंडक्टिव देखा, रेजोनेंस से भी सोच सकते थे कि जब तुम रेजोनेंस करोगे तो नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा होता है, प्लस पॉजिटिव चार्ज आता है, यू अंडरस्टैंड दैट राइट बच्चों। जब तुम रेजोनेंस करोगे, when you make a structure like this, तो you will have positive charge over nitrogen. तो हम कहेंगे यहाँ पे इन दिस पर्टिकुलर सिनेरियो दोनों सीओ से तुम्हारा नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, जबकि यहाँ पे सिर्फ एक सीओ से नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। इन एनी केस हम पॉजिटिव चार्ज ही देख रहे हैं नाइट्रोजन पे, जिसमें तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन पे ज्यादा होगा आएगा, वहाँ से उस नाइट्रोजन से हाइड्रोजन रिलीज करवाना ज्यादा आसान होगा। मतलब कंपेयर हम एक ही चीज कर रहे हैं कि नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज किसमें ज्यादा आ रहा है, वो हमने देख लिया। रेजोनेंस और इंडक्टिव दोनों से ही इस नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, इस पे पॉजिटिव चार्ज कम है, तो यहाँ से हाइड्रोजन जल्दी लूज होगा, यहाँ से हाइड्रोजन रिलेटिवली लूज होने की टेंडेंसी कम होगी। So we know this is a stronger acid than this. अब बेस की बात कर लेते हैं, कॉन्जुगेट बेस की। यहाँ से हम हाइड्रोजन बाहर फेंक देते हैं, यहाँ से हाइड्रोजन बाहर फेंक देते हैं। बेस में हम देख रहे होते हैं लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी। हमें पता है नाइट्रोजन बंदा डोनेट करेगा, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो रेजोनेंस में तो गया हुआ है, ठीक है ना, तो डोनेट करने की टेंडेंसी रिलेटिवली कम है। लेकिन इसमें तो और भी कम है, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन का लोन पेयर दोनों जगह रेजोनेंस में जा रहा है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? There are two possibilities for the lone pair of nitrogen. वो ऊपर के साथ भी रेजोनेंस शो कर सकता है, नीचे के साथ भी रेजोनेंस में जा सकता है। तो यहाँ पे तो नाइट्रोजन की लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी और भी कम हो गई ना बच्चों। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है गाइस? यहाँ पे भी कम ही है, लेकिन यहाँ पे और कम है क्योंकि नाइट्रोजन का लोन पेयर दो जगह रेजोनेंस में गया हुआ है। तो ये अंडरस्टूड इन एनी केस कि एसिड की टर्म्स में सोचा जाए तो ये वाला ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, और बेस की टर्म्स में सोचा जाए तो ये वाला ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेस है। ओके गुड। अब आते हैं इस पे। हमें पता है जो ट्रिपल बॉन्ड है, बेसिकली जो sp hybridized carbon atoms होते हैं उसमें माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, मतलब पुलिंग नेचर होता है, you understand that right. sp है तुम्हारा तो it is more electronegative, right. तो यहाँ पे हाइड्रोजन, क्योंकि यहाँ पे प्लस एल चार्ज ज्यादा है, पुल करने की टेंडेंसी ज्यादा है, तो यहाँ से एच जल्दी रिलीज होगा, यहाँ से एच रिलेटिवली स्लोली रिलीज होगा, मतलब यहाँ पे रिलीज होने की टेंडेंसी कम है एज कंपेयर टू यहाँ पे। तो हम कह सकते हैं कि this is more acidic than this बच्चों, this one is more acidic than two. Basic strength देखोगे तो एक काम करते हैं, एच बाहर फेंक देते हैं। Now you can understand over here कि तुम्हारा यहाँ पे हम लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी की बात करें, when you are talking about basic nature, lone pair donate करने की टेंडेंसी की बात कर रहे हैं। यहाँ पे दोनों में ही कार्बन एटम डोनेट कर रहा है, लेकिन कार्बन एटम जिससे कोई मतलब जो तुम्हें पता है कि जो sp hybridized carbon atoms हैं उनकी डोनेट करने की टेंडेंसी कम होगी, sp2 hybridized carbon atoms की डोनेट करने की टेंडेंसी ज्यादा होती है, sp3 hybridized carbon atoms की डोनेट करने की टेंडेंसी और ज्यादा होती है। तो automatically you can understand this is going to be a better donor than this one. So this is going to be the second one is going to be a better base than the first one guys. इसका जो कॉन्जुगेट बेस हमने बनाया है वो सेकंड वाले का बेटर है as compare to the first one बच्चों। I hope it is clear to you.